ये बात सन 1930 की है सतना गाउं अंग्रेजों के कबजे में था सारे अंग्रेज उनसे दो गुने लगान लिया करते थे और उन्हें खुब परिशान किया करते थे गाउं में सूखा पढ़ने की वज़ा से उनके पास लगान देने के लिए पैसे भी नहीं बचे थे इसी वज़ा से अंग्रेज उन लोगों को अपने दफ्तरों और घरों में साफ सफाई और छोटे मोटे काम के लिए रखने लगे प्रानलाल उसी गाउं का एक किसान था जो अपने परिवार के साथ मलकापुर में रहा करता था लगान ना दे पाने की वज़ा से एड़वर्ड जो की सतना गाउं का इंचार्ज था उनके यहां साफ सफाई का काम किया करता था आज तुम फिरसल लेट आए सुबह के आठ बज़रे हैं पूरा घर बिखरा हुआ है मालिक मैं तो कबसे आपके घर के बाहर था गोरी में साब सो रही थी इसलिए उन्हें उठाया नहीं जबान की जगे हाथ चलाओ वह ही अच्छा है जाओ और जल्दी से साफ सफाई करो जैसा आपका है जैसे ही प्रानलाल एडवर्ट के घर से गाउं आता है सारे गाउं वासी उसके पास जाकर कहने लगते हैं क्यो प्रानलाल तुम ने अपने बड़े मालिक एडवर्ट से लगान कम करने की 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 नहीं आज वो गुस्से में थे, इसलिए मैंने कोई मुद्दा नहीं निकाला, वरना मुझ पर चिला कर और ज़्यादा लगान बढ़ा देते तुम आरा तो अच्छा है, तुम उनके यहां काम करके अपना लगान कम करवा लेते हो, लेकिन हम गाउं वालों का तो कुछ सोचो साब सफाई करना मुझे भी पसंद नहीं है, और अगर इस बार भी बारिश नहीं हुई, तो हमारे खाने का भी इंतिजाम नहीं हो पाएगा गाउं वाले कुछ दिन बारिश का इंतिजार करते हैं, लेकिन बारिश नहीं होती है, तब एडवर्ड अपने कुछ कर्मचारियों के साथ गाउं में पहुँच जाता है तुम सब ने मुझे पिछले तीन मेहिनों से लगान नहीं दिया है, और ये बढ़ता ही जा रहा है हुजूर, आप तो जानते हैं, सूखा पढ़ने की वज़े से हमारे पास कुछ बचा नहीं है, राशन भी हम थोड़ा-थोड़ा करके खा रहे हैं इस से हमें क्या, हमें लगान दो, बुरना तुम से हम सब को छील लेंगे, तुम्हारा घर, जमीन सब, और अंग्रेजी हकूमत का सौप देंगे अगर आपने ऐसा किया, तो हम कहां जाएंगे, क्या खाएंगे, इस गाउं के अलावा हमारा कुछ भी नहीं है, क्रिप्या करके हम पर रहम खाएं इनके घहरों से साख कीमती समान ले लो सिर्फ कुछी दिनों के खाने का राशन पूरे गाउं के पास बचता है और राशन की समस्या लेकर सारे गाउं वाले सोच विचार करने लगते हैं इन कुछ दिनों के राशन से हमारा कुछ नहीं होने वाला हमारे पास कोई दूसरी तरकीब भी तो नहीं है बस एक रास्ता है, हमें चलके हमारे पित्र देव को मनाना होगा, तब जाकर कुछ उपाय निकलेगा, उसके अलावा कोई और तरकीब नहीं है सारे गाउंवाले उदास चहरे और दया की भीक मांगते हुए पित्र देवता के मंदर के पास चले जाते हैं ए नात, हमारी रक्षा करना, जरूर हमारे पुर्वजों ने कुछ तु अच्छे काम किये होंगे गाउं के बुड़े बच्चे सब भूखे हैं, क्रिपा करें देवता, क्रिपा करें उन सब की प्रार्थना सुनकर वहाँ पर उनकी कुल देवी प्रकट हो जाती है चिंता मत करो, इस मंदर की मिट्टी ले जाओ, और उस मिट्टी का विशाल चूलहा बनाकर उसमें खाना बनाओ, वो चूलहा पानी से जलेगा और याद रहे, शुरुवात कुछ मीठे से करना, जो भी तुम उसमें बनाओगे, पूरे गाउवालों के लिए भर पेट होगा इतना कहकर कुलदेवी अद्रिश्य हो जाती है, सारे गाउवाले खुश होकर, मंदर की मिट्टी से एक बड़ा और विशाल चूलहा बनाकर तयार कर देते हैं वो तो अच्छा हुआ इस बार मेरे खेतों में थोड़े से गाजा रुख गए थे, इस चूलहे में सबसे पहले गाजर का हलुआ बनेगा उनके इतना कहते ही सारे गाउं के लोग गाजर का हलुआ बनाने की तैयारी करने लगे चूलहा पानी से जलाने के लिए पानी भी तो नहीं है मेरे घर एक घंडा पानी रखा है मैं उसे ले कर आता हूँ प्रानलाल विशाल चूलहे में सीड़ी से चड़ कर सारी सामगरी चूलहे में डाल देता है जैसे ही गाउवाले चूलहे में पानी डालते है चूलहा जलकर तयार हो जाता है कमाल हो गया, हम सब की प्रात्रा काम आई ऐसा लग रहा है, हमारे पुराने दिन वापस आ गए सबने बड़े चाउ से गाजर का हल्वा खाया कही दिनों बाद ऐसा लग रहा है कि भर पेट खाना खाया है बस किसी तरह बरसात हो जाए जब खाने और पहनने की सुविदा हो गई है तो अब किस बात की चिंता? उन अंग्रेजों को इस चूलह के बारे में अगर पता चला तो सब चौपट हो जाएगा हमें तब बस तुम्हारी चिंता है कहीं तुम अपना मूँ ना खोल दो तुम ऐसा सोच भी कैसे सकते हो मैं ऐसा भला क्यों करूंगा गाउ मेरा भी है और मैं पानी के चूलह के बारे में किसी से नहीं काऊंगा तिम आज का हो काम करने क्यों नहीं आते वो क्या है ना अब खेती का समय आ गया है और कई सारे अन्य घर के कामों के वज़े से मैं नहीं आ पाया और अब मैं आपके यहां साफ सफाई नहीं कर सकता प्राणलाल, एडवर्ड और उसके करमचारियों के सामने ये सारी बाते करके चला जाता है इस पल्ले का कुछ करना पड़ेगा बहुत ज्यादा बोल गया सर हमने देखा है कि इनके गाउं में अब सारी समस्या दूर हो गई है और मेरे खबरी ने कहा कि इनके पास जादूई पानी से चलने वाला चूला है उस चूले पर पानी डालने से खाना पूरे गाउं के लिए बन जाता है अगर आपको हम पर भरोसा नहीं है तो आप चलकर उस गाउं में खुद देख लीजिए एडवर्ड अपने करमचारियों के साथ उस गाउं में जाकर देखता है और वहाँ जाकर उसे पता चलता है कि करमचारियों की बात सच है एक बड़ा विशाल शूलहा उन्हें दिखाई देता है इसके लिए कई सारे हाथ ही लगेंगे क्योंकि वो चूलहा बहुत ही बड़ा है उसे इंसान लेकर नहीं जा सकते दूसरे ही दिन जाओ जाकर उस विशाल शूलहे को लेकर आओ एड़वर्ड और उसके करमचारी गाओं के किसी भी इंसान की बात नहीं सुनते एड़वर्ड और उसके करमचारी वहाँ पर कई सारे हाथी लेकर विशाल पानी से जलने वाले चूलहे को लेकर चले जाते हैं चूले के बदले कुछ और ले लीजे वरना हमारा क्या होगा हम कहां जाएंगे और उसे अपने घर लेकर चले जाते हैं अब हम क्या करेंगे कई दिनों बाद गाओ में खुशिया आई थी इन अंग्रेजों से ये भी देखा नहीं गया सब कुछ कुल देउता के हाथ में है चलो मंदर चलकर फिर से दया की भीक मांगते हैं तुरंत ही देवी वहां प्रकट हो जाती है ऐसा चल कपट हमारे साथ कब तक चलेगा ये अंग्रेज हम पर कब तक जल्म करेंगे क्रिपा करें देवी तुम सब की सारी समस्या उन कपटी लोगों को भोगतना ही होगा दूसरी तरफ सारे अंग्रेज खुश थे उन्हें चूला हासिल करके ऐसा लग रहा था जैसे पूरी दुनिया हासिल कर ली हो ये हुईने बात चलो चलकर चूला जलाते हैं जी इसमें ह अब आपके पसंद का पनीर मसारा बना रहे हैं इंडियन खाने की बात ही कुछ और है करमचारी जैसे ही सीड़ी से चड़कर चूले में पनीर डालता है एडवर्ड और बाकी सब खुश हो जाते हैं पानी जाल दो एडवर्ड के कहने पर जैसे ही करमचारी ने चूले में प साथ हो गई हो भागो यहां से भागो साफ साफ मुझे बिच्छ ने काट लिया एडवर्ड डर के मारे गाउं की तरफ भाग जाता है और गाउंवालों से माफी मांगने लगता है तुम सब अपना चूला लेकर चले जाओ मुझे ना चूला चाहिए ना लगान मैं पहली फु पानी से चलने वाले चूले को लेकर गाउं आ जाते हैं और उसमें पानी डाल कर दावत करते हैं और सुखी सुखी अपना जीवन बिताने लगते हैं